नमस्कार दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज के शानदार लेक्चर में हम जानने वाले हैं पर्णधार क्या होता है दोस्तों, और दोस्तों पर्णफलक क्या होता है, और इसके बाद जानेंगे हम पर्णवृंत क्या होता है। तो क्या क्या जानने वाले हैं हम आज, तो आज हम जानने वाले हैं पर्णाधार, पर्णफलक और दोस्तों जानने वाले क्या हैं पर्णवृंत क्या होता है। इसके विषय में आज हम फुल जानकारी लेंगे। अगर वीडियो पसंद आएगी तो दोस्तों साथ ही साथ लाइक ठोकेगा और नहीं पसंद आएगी तो साथ ही साथ डिसलाइक करते चलिएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम पर्णधार समझेंगे और इसके बाद पर्णफलक और फिर पर्णवृंत। तो चलिए हम क्रियाकलाप के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं और आप जो है सो कि समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए अब हम क्रियाकलाप को शुरू करते हैं। दोस्तों आपके सामने यह जो दिख रहा है ये क्या है? यह दोस्तों आपको पत्ती है। क्या है दोस्तों? यह आपको पत्ती है, समझे दोस्तों। यह जो है आपको क्या है? पत्ती है। थोड़ी सी इसको हम साफ कर ले रहे हैं ना कचरा, तब तक आपको समझाने में मज़ा आएगी। तो चलिए दोस्तों यह जो आपको दिख रहा है यह क्या है दोस्तों? यह जो है आपको दिख रहा है दोस्तों यह क्या है? पति है, पति है। क्लियर दोस्तों? यह जो है क्या है? पति है। थोड़ी इसको हम यहाँ से लिख लेते हैं ना, यह क्या है? पति है। दोस्तों यह जब पति है तो आज हमको समझना क्या है? पर्णाधार। तो दोस्तों चलिए एक और फोटो ले रहे हैं, इसके बाद हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। थोड़ी सी इसको अब हम गायब कर देते हैं, तब जाकर बेहतर होगा। यह जो चित्र है आपको क्लियरली दिख रहा है या नहीं, जल्दी से बतलाइए, आपको दिख रहा है या नहीं। चलिए तो आपको अब मान लेते हैं कि आपको दिख ही रहा होगा। दोस्तों ये है तना। क्या है दोस्तों? ये है तना। यह क्या है दोस्तों? तना है। क्लियरली यह दोस्तों आपको क्या है? तना है। और दोस्तों यह क्या है? पति है। यह क्या है दोस्तों? पति है। क्लियर। यह दोस्तों पति है और यह दोस्तों तना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे पर्णाधार क्या होता है। इसके बाद अब दोस्तों पर्णाधार जो है उसको परिभाषा में अभी तुरंत बताएंगे, बस क्रियाकलाप के द्वारा समझ लीजिए और फिर आपको समझाने का प्रयास करेंगे। दोस्तों पर्णाधार क्या होता है कि पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है। यानी दोस्तों यहाँ जो आपका जो होगा ना, यहाँ वाला जो दोस्तों होगा ना, यहाँ वाला जुड़ा हुआ जो भाग है ना दोस्तों, पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़े होती है। तो यहाँ वाला जो है ना दोस्तों, यहाँ वाला जो है आपको यही तो है आपको क्या, यही आपको है क्या, पर्णधार। समझे दोस्तों, यही है आपको पर्णधार। तो यहाँ जो आएगी दोस्तों यह क्या है, पर्णधार है। थोड़ी सी पेन की कलर हम चेंज कर ले रहे हैं, यह क्या है, पर्णधार है। यह जो है दोस्तों क्या है, पर्णाधार। यानी दोस्तों पर्णाधार के अगर हम परिभाषा देखना चाहते हैं तो परिभाषा आपको कुछ इस प्रकार से, परिभाषा आप देख लीजिए। नहीं, पहले हम आपको क्रियाकलाप के द्वारा समझा दे रहे हैं, इसके बाद हम लास्ट में दोस्तों परिभाषा लिखवा देंगे। तो पर्णाधार आपको आया या नहीं आया जल्दी से बताइए कि दोस्तों पर्णाधार उसे कहते हैं कि पत्ती का वह भाग, दोस्तों पत्ती का जो यह भाग, पत्ती का जो भाग है यह, तो पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा तना से वह जुड़ी होती है। तो यह दोस्तों तना है तो तना से जुड़ी हुई है ना दोस्तों, तो तना से जब जुड़ी हुई है तो यही हो गया आपको दोस्तों क्या, यही तो हो गया दोस्तों पर्णाधार। क्लियर, तो पर्णाधार ये हो गया। अब जान लेते हैं दोस्तों कि पर्णफलक क्या होता है। पर्णफलक क्या होता है दोस्तों, पर्णफलक हम देखिए किसको कहते हैं, थोड़ी सी पेन के कलर चेंज कर ले रहे हैं। तो पर्णफलक दोस्तों पत्ती के जो हरा भाग है ना, पत्ती का जो हरा भाग है दोस्तों उसको बोलते हैं हम पर्णफलक। तो थोड़ी सी इसको हम खींच लेते हैं और लिख लेते हैं क्या है यह, पत्ती का जो हरा भाग है उसको क्या बोलते हैं, पर्णफलक। तो लिख लेते हैं पर्ण, पर्णफलक, पर्णफलक। चलिए ये आपको क्या है, पर्णफलक। इतना दूर आया कि नहीं आया दोस्तों, लास्ट में हम परिभाषा दिखला देंगे और आप लिख लीजिएगा। तो पत्ती का हरा भाग जो होता है वह क्या होता है दोस्तों, पर्णफलक होता है। और दोस्तों यहाँ जो आपको क्या था, अभी हमने आपको बताया कि यह जो क्या है पर्णाधार है। तो पर्णफलक आपको समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बतलाइए। क्लियर, तो हम पर्णाधार समझ चुके हैं और दोस्तों पर्णाधार तो हम समझ चुके हैं और इसके बाद पर्णफलक भी हम समझ चुके हैं। अब समझ लेते हैं कि parnvrit जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों parnvrit क्या होता है, देखिए दोस्तों आपको यह जो पत्ती दिख रहा है, यह पत्ती जो आपको दिख रहा है दोस्तों, इसके और इसके, थोड़ी सी पेन के हम कलर लाल कर लेना, थोड़ी सी, चलिए आपको दिख रहा है। तो दोस्तों पत्ती का यह भाग, पत्ती का, हम्म, पत्ती का यह भाग दोस्तों और पत्ती का यह भाग कि जो बीच में होगा ना दोस्तों, यह जो बीच में होगा यही आपको दोस्तों हो जाएगा क्या, ये वाला आपको हो जाएगा क्या, यही तो हो जाएगा दोस्तों आपको parnvrit. क्या हो जाएगा दोस्तों, parnvrit.
तो ये हो गया दोस्तों पर्णवृंत। क्लियर हुआ या नहीं हुआ दोस्तों? फिर से हम लिख दे रहे हैं, इसके बाद हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों यह पत्ती का यह भाग और यह भाग के जो बीच में है ना दोस्तों, यह डंडी नुमा जो संरचना है दोस्तों, डंडी नुमा यानी दोस्तों यहाँ जो पत्ती दिख रहा है, यहाँ जो बीच में है ना दोस्तों डंडी नुमा संरचना, यह आपको क्या है? या दोस्तों हम थोड़ी सी एक और पता ले रहे हैं, इसके बाद हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यह पत्ता आपको दोस्तों दिख रहा है, जी हाँ आपको दिख रहा होगा दोस्तों। यह भाग और इधर जो भाग, जैसे थोड़ी सी इसको और हम अच्छा से साफ हम्म दोस्तों मान लेते हैं अगर यह दोस्तों पेड़ में रहता तो पेड़ में रहता तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से रहता कि मतलब यहाँ दोस्तों डाली रहती, तो दोस्तों जैसे यहाँ दोस्तों शाखा रहती तो यहाँ दोस्तों मान लेते कि जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों यह भाग, पेन की कलर चेंज कर रहे हैं, यह भाग और यह भाग के बीच में जो यहाँ जो है ना संरचना दोस्तों, यह जो आकृति है ना दोस्तों, यही है आपको क्या, यही आपको है पर्णवृंत। क्या है दोस्तों? पर्णवृंत, यही आपको है पर्णवृंत। समझे दोस्तों? तो इस तरह से समझे जाते हैं। पर्णवृंत आपको समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों? वीडियो के लास्ट में बता दीजिए कि पर्णवृंत क्या होता है और पर्णफलक और पर्णधार आपको समझ में आया कि नहीं आ, नहीं आया। तो चलिए इसका हम परिभाषा देख लेते हैं कि परिभाषा आखिर क्या हो सकता है। तो चलिए हम परिभाषा इसका बारी बारी से देख लेते हैं और इसको बारी बारी से हम साफ कर ले रहे हैं ना। तो चलिए इसको हम बारी बारी से साफ कर ले रहे हैं। थोड़ी सी गड़बड़ा गई है, कहाँ न कहाँ चला गया परिभाषा, तो थोड़ी सी खोज रहे हैं ना। चलिए दोस्तों, तो आपके सामने आ गई है परिभाषा। दोस्तों सबसे पहले आपको देखिए पर्णधार का जो परिभाषा है कुछ यहाँ इस प्रकार से है। तो पर्णधार क्या परिभाषा लिख लीजिए कि लिखा हुआ है परिभाषा कि पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है तो वह कहलाती है दोस्तों पर्णधार। तो देखिए हम चित्र के माध्यम से आपको फिर से बतला दे रहे हैं।
यह जो भाग है ना दोस्तों, यहाँ जो जुड़ा हुआ है ना, तो ये हो गया आपको क्या, पर्णधार। तो ठीक है, तो पर्णधार का परिभाषा लिख लीजिए। तो पर्णधार की जो परिभाषा है यहाँ है, पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है तो वह कहलाती है दोस्तों पर्णाधार। क्लियर। अब दोस्तों अगला जो हम देख लेते हैं, अगला पर्णाधार तो हो गया दोस्तों। अब देख लेते हैं पर्णफलक। तो पर्णफलक पत्ती के चपटे एवं हरे भाग को दोस्तों बोलते हैं पर्णफलक। चित्र के माध्यम से हम आपको दोबारा, यह जो दोस्तों पत्ती है ना, पत्ती का जो हरा हरा जो भाग है ना, वह आपको कहलाता है क्या, पर्णफलक। पर्णफलक समझे दोस्तों, तो आपको क्लियर समझ में आ चुकी होगी। तो चलिए दोस्तों इसका जो परिभाषा है इस प्रकार से, पत्ती के चपटे एवं हरे भाग को हम कहते हैं पर्णफलक। समझे। अब देख लेते हैं आगे, आगे है दोस्तों parnvrit. यहाँ थोड़ी सी हम्म parnvrit. तो दोस्तों parnvrit है पर्णफलक। देखिए थोड़ा सा चित्र के माध्यम से आपको हम समझाने का प्रयास करते हैं। देखिए दोस्तों यह जो है आपका हरा हरा जो भाग है दोस्तों, यह क्या है, पर्णफलक है। समझे। रुकिए थोड़ी सी पेन की कलर चेंज। हाँ, यह जो हरा हरा जो भाग है दोस्तों, यह क्या है, पर्णफलक है। समझे, यह क्या है, पर्णफलक। तो दोस्तों पर्णफलक तथा पर्णधार, तो दोस्तों यहाँ जब ये किसी चीज़ से जुड़ी होती, तो यहाँ जो जुड़ी हुई है दोस्तों, तो जुड़ी हुई है तो जुड़ी हुई को क्या बोलते हैं, तो हम बोलते थे पर्णधार। तो मान लेते हैं यहाँ यह जुड़ा हुआ है तो इसको बोलते हैं पर्णधार। तो दोस्तों यहाँ यानी दोस्तों पर्णफलक और दोस्तों पर्णाधार के जो बीच में जो है ना दोस्तों, बीच में जो डंडी नुमा जो संरचना है यहाँ दोस्तों, यही आपको है parnvrit. तो देखिए दोस्तों परिभाषा आपका इस प्रकार से है कि पर्णफलक तथा पर्णधार के बीच दंड दंड नुमा भाग को दोस्तों बोलते हैं parnvrit. तो दोस्तों यह हो गया आपको parnvrit. तो दोस्तों आपको यह समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों, वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जब तक आप बताइएगा नहीं तब तक कुछ हो ही नहीं सकता। तो चलिए दोस्तों आज के शानदार लेक्चर में इतना ही। ये थी आपकी pappu guru की ओर से छोटी मोटी जानकारियाँ। तो चलिए दोस्तों आज के इस मज़ेदार लेक्चर लेक्चर को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो कैसी है ज़रूर बताएं।